तो एक बहुत ही खतरनाक लीक निकल कर आ रहा है gta 6 के बारे में। आज मैं बात करने वाला हूं GTA 6 कैरेक्टर्स क्या होंगे, GTA 5 में क्या कैरेक्टर है और कैरेक्टर वाइज ये जो रॉकस्टार गेम्स है ये कर क्या रहा है। टॉम हेंडरसन नाम का एक व्यक्ति है जो कि पहले भी बहुत ज्यादा कॉल ऑफ ड्यूटी के लीक्स वगैरह निकाल चुका है। मतलब उस इंसान की आदत है कि वो वीडियो गेम के लॉन्च होने से पहले ही लोगों को उसके बारे में बता देता है। उसी इंसान ने अब रॉकस्टार्स गेम्स के बहुत ही पॉपुलर सीरीज यानी ग्रैंड थेफ्ट ऑटो जीटीए के बारे में एक बात कही है कि gta 6 में एक फीमेल लीड कैरेक्टर देखने को मिलेगा। जितने भी जीटीए फैंस हैं वो सब यही चाहते हैं कि भाई हमने एक से एक कैरेक्टर देखा है, चाहे टॉमी वर्सिटी हो वाइस सिटी से, कोई कैसे भूल सकता है टॉमी वर्सिटी वाइस सिटी से, और उसके बाद कार्ल जॉनसन यानी सीजे सैन एंड्रियास से, जीटीए 4 का निको बेलिक, निको बेलिक, और अभी जो लेटेस्ट GTA 5 जो नॉट सो लेटेस्ट है, 2013 में निकला था, ऑलमोस्ट यार उसको 10 साल होने वाले हैं, मतलब बहुत वक्त हो गया यार। आप जानते होंगे माइकल, ट्रेवर एंड फ्रैंक फ्रैंकलिन, ये तीन कैरेक्टर पहली बार इंट्रोड्यूस पहली बार इंट्रोड्यूस कराए गए थे जीटीए सीरीज में कि आप तीनों कैरेक्टर के अलग अलग वो है। मतलब ट्रेवर आपको पता है वो दारू पी के घूमता रहता है, बहुत ही अड़ियल सा बुढ़ा है। माइकल एक बिजनेसमैन है जो शायद रिटायर होने की कगार पे है। फ्रैंकलिन अब क्राइम की सिटी में अपना नया नाम बना रहा है, तो वो एक वो ब्लैक बॉय है। तो अलग अलग स्टोरी है, अलग अलग कैरेक्टर्स हैं। अब फीमेल कैरेक्टर कभी भी मेल मेन देखने को नहीं मिला। हाँ फीमेल कैरेक्टर्स हैं लेकिन प्लेएबल नहीं है। लेकिन अभी gta 6 में ये लीक निकल कर आ रहा है कि playable GTA playable female character GTA 6 में मतलब देखने को मिलेगा। एक लड़की होगी और एक मेन कैरेक्टर भी होगा जिसके साथ वो लड़की होगी। आप उन दोनों की स्टोरी में से कोई भी स्टोरी सेलेक्ट कर सकते हैं और गेम को आगे बढ़ा सकते हैं। आगे गेम जैसे जैसे बढ़ेगा तो वो एक दूसरे को स्टोरी में इन्वॉल्व होंगे और शायद दोनों की एक, एक ही स्टोरी होगी या अलग अलग कैरेक्टर आप चूज कर सकते हैं। इसकी अभी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन अभी ये लीक निकल कर आया कि भाई ऐसा होने वाला है। मैं आपको बता दूं कि gta 6 का इंतजार बहुत पहले से हम कर रहे हैं और जीटीए गेम्स जो होते हैं यार, ये बात आपने भी नोटिस की होगी कि इतनी जल्दी जल्दी नहीं आते। असैसिन्स क्रीड, असैसिन क्रीड और ये सारी जो भी गेमिंग सीरीज है वो बहुत जल्दी आती रहती हैं, लाइक पर जीटीए इतना जल्दी नहीं आता। देख सकते हो आप जीटीए सैन एंड्रियास कब निकला था, मेरे ख्याल से 2005 यार कब, बहुत बहुत पहले निकला था। 97 में शुरुआत हुई थी जीटीए सीरीज की, जो भी है स्टार्ट हुआ था। उसके बाद आप देख सकते हो वाइस सिटी कब आया, शायद 2000 कितने में आया होगा। उसके बाद सैन एंड्रियास आया, बहुत पहले आया था। फिर एक बहुत बड़े गैप के पास 4 आया, फिर मतलब अभी लास्ट जीटीए निकले 2013 में, 2013 से अभी कितना वक्त हो चुका है। ये इसलिए नहीं निकाला क्योंकि GTA 5 ऑलरेडी, मतलब रॉकस्टार गेम्स GTA 5 के थ्रू ऑलरेडी बहुत पैसे कमा रहा है। अब आप बोलेंगे सागर भाई गेम तो पुराना हो गया, बहुत लोगों ने पार कर लिया, तो वो पैसे कैसे कमा रहा है? जीटीए ऑनलाइन में आप कॉस्ट्यूम खरीद सकते हैं, अलग-अलग ऑफर आते हैं उसमें, अलग-अलग आप मोड वो चीजें खरीद सकते हैं वहां पर, है ना, पैसे लगा सकते हैं आप। तो उस वो पैसा कहां जाता है? वो पैसा जाता है रॉकस्टार गेम्स के पास। वहां पर वो सर्वर मेंटेन वगैरह तो करते हैं क्योंकि ऑनलाइन गेम चल रहा है, सर्वर वगैरह की तो जरूरत होती है। बट ये इससे आप नकार नहीं सकते कि रॉकस्टार्स गेम्स ने GTA 5 के पे बहुत पैसा कमाया, बहुत पैसा कमाया यार। 2013 से लेके अब तक रॉकस्टार्स गेम GTA 5 से पैसा कमा रहा है। और मैं आपको बता दूं कि GTA 5 एक ऐसा गेम था अपने वक्त में जो कि सबसे ज्यादा पैसों में बना था, और क्यों ना बने, रॉकस्टार गेम की एक बहुत बड़ी सीरीज है ये, सबसे बड़े वीडियो गेम्स में नाम आता है GTA 5 का, तो पैसा भी उससे वो भरपूर ही कमा रहे हैं। लेकिन किसी भी पैसा कमाने की एक प्रोडक्ट से थोड़ी सी लिमिट होती है। आ, मैं ये नहीं कह रहा कि अब पैसा कमाना बंद कर दिया रॉकस्टार कंपनी ने GTA 5 से, GTA ऑनलाइन से, वो कमा रही है, बट बहुत जल्दी ही, क्योंकि अभी कंसोल वगैरह सब आ चुके हैं और ये भी देख लिया कि कौन सा कंसोल चलेगा नहीं। अब प्ले स्टेशन 5 की भी आप खबरें खबरें सुन रहे होंगे कि भारत में मिलना शुरू हो गया या वो भी हो गया। तो ये वक्त है कि gta 6 आ जाए। अभी इसकी कोई ऑफिशियल डेट नहीं है कि gta 6 कब तक आएगा, लेकिन ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इसकी जो उसकी डेवलपमेंट है बहुत ही फाइनल फेज में है और फीमेल कैरेक्टर देखने को मिलेगा। तो देखते हैं gta 6 में क्या देखने को मिलता है और क्या एक दशक के बाद जीटीए गेम्स हमारे कंप्यूटर जो भी है हमारे पास उसमें चल पाएगा नहीं चल पाएगा, ये तो वक्त ही बताएगा। ये एक छोटा सा अपडेट था जीटीए के बारे में। जो लोग जीटीए फैंस हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइंटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं। आसान भाषा में, हिंदी लैंग्वेज में मैं आपको इथिकल HACKING सिखा दूंगा। जी हाँ, ये बिल्कुल लीगल HACKING होती है, इसमें आप लोगों की मदद करते हैं HACKING सीख के, तो बिल्कुल भी वेट ना करें। आप कुछ सीखना चाहते हैं हिंदी भाषा में घर बैठे सीख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.